ये हसीवादियां, ये खुला अस्मान, आ गए हैं हम पिथोड़ा गड़ की खुबसूर्ती में मेरी जान आपको मिलवाने एक बुल बुलाते, OMG टैलेंट से विक्रम! अरे, सैंपू? विक्रम! विक्रम! ओए गुरू, कौन है ये विक्रम? और बबल बात क्यों बना रहा है? ओए, मैं घर से नहा के ही आया हूँ, गुरू! ओ यार, ये तो निकला कलाकार! ओ भाईयो, ठोको भाई, ठोको ताली! हमारे बबल आर्टिस्ट रोबो विक्रम सिंग के लिए! वैसे मैं बता दूँ कि इस आर्ट की सारी टेक्नीक्स विक्रम ने खुद सीखी है! सपनों की उडान भरने, सपनों की नगरी मुंबई आये! मेकानिक बन कर काम किया! लेकिन मन में कुछ कर दिखाने के बुल-बुले फूट रहे थे! फिर एक दिन सोशल मीडिया पर बबल आर्ट देखी और उनके दिमाग की बत्ती जल गई! मैंने जब एक्ट देखा, तो मुझे ऐसा लगा कि ये चीज हम बच्पन में भी करते थे, तो शायद सी ये हो सकता है! लेकिन वह स्टैम्पे मैंने देखा तो कि वह एकदम मैजिक टाइप का था, और मुझे लाहिप में वह ये चीज करना अच्छा लगता है कि जो मेरे के लिए खुट डिफिकल्ट हो! बच्पन में बबल्स बनाने की कोशिश तो हम सबने की होगी, लेकिन इसमें खुफिया टेक्निक लगती है वास, क्योंकि पॉफेक्ट बबल के लिए चाहिए पॉफेक्ट सल्यूशन! सल्यूशन बनाने के लिए मैंने कहीं साबून, सैंपू, बरतन दोने वाले साबून, काफी चीज यूज किया मैंने उसमें, तो हो नहीं पाता था, हर रोज मैं ट्राइ करता था कि ऐसा नहीं कि एक चीज से नहीं हुआ तो दूसरी चीज, जो लिक्विड वाली चीज हो त सारे सीक्रेट है, भत तेरी की, फॉर्मूला ना सही, क्लू तो मिला, आम तोर पर बबल्स जल्दी फट जाते हैं, लेकिन बबल्स के टिके रहने के पीछे है, विक्रम का मैजिकल सल्यूशन, ये देखिए, लंबा बबल, अरे वा, घूमता बबल, धुए का बबल, और ये क्या, इनसान से भी लंबा बबल, चलिए अब मैं आपको इनकी कुछ OMG ट्रिक्स के राज बताता हूँ, ये है वालकैनो बबल, इसे बनाने के लिए, विक्रम मू में स्मोक भरके, हाथों को अपने मैजिकल लिक्विड से कवर करके, पाइप की मदद से एक स्मोक बबल बना है, एक और ट्रिक देखिए, बड़ा बबल बना कर, विक्रम उसके स्टेबल होने का वेट करते हैं, फिर परफेक्ट प्रेशर के साथ फोंक मारते हैं, और बनता है बबल के अंदर बबल, अम्मी जन करती थी कि कुल भी धंदा चोटा नहीं होता, और विक्रम इस बात का ज जीता जाकता सबूत है, इन्होंने बबल्स बनाने जैसे बेसिक टास्क को अपना प्रोफेशन ही बना लिया, और तो और जनाब अपने चैलेंड का जादू, अब तक 500 से भी ज़्यादा स्टेज शोज और नौ पॉपिलर टीवी शोज में भी दिखा चुके हैं, ओ-म-जी जब ये मैं गाउं जाता हूँ, परफॉर्मेंस करता हूँ, तो बच्छों के चेहरे के उपर अलग ही खुशी रहते है, चाईब बच्चे हो ये बड़े हो, तो वो मुमेंट बड़ा एक प्यारा रहता है, तो मैं हमेशा कोशिश करता हूँ कि कुछ नया करूं, कुछ नय करते रहो ताकि हमारी तरह सभी आपको कहें O.M.G.